तो हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएँगे कि सिंगल लीवर डाइवर्टर कैसे फिटिंग होता है। दोस्तों, सिंगल लीवर डाइवर्टर फिट करने से बेहतरीन चीज़ हम आपको इस वीडियो में दिखाएँगे कि बाथरूम कितना खूबसूरत दिखता है और कितना खूबसूरती से हम इस डाइवर्टर को फिटिंग कर सकते हैं। दोस्तों दोस्तों यहाँ पे आप लोग देखिए कि एम टी ए हम ब्रास में कसना है, जो कि डाइवर्टर के चारों पार्ट में, चारों भाग में यहाँ पे एम टी ए लगेगा चार, यानी यहाँ पे दोस्तों चार एम टी ए लगा के सबसे पहले टेफ्लॉन टेप लगा के एम टी ए लगा के टाइट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे कितना बेहतरीन और कितना खूबसूरत ये दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों हम बाहर में इस फिटिंग को कर रहे हैं ताकि आप लोगों को जानकारी अच्छे मिल सके और जितने भी नए plumber हो उनको अच्छे से नॉलेज मिल सके। उसके बाद सी पी वी सी पाइप पौना इंची को इसमें जितने भाग का टुकड़ा हम काटे हैं लमसम साढ़े चार इंची का हम टुकड़ा कटिंग किए हैं। साढ़े चार इंची का टुकड़ा इसमें आपको लगा देना है। लगाने के बाद यहाँ पे देखिए कितना खूबसूरत और कितना बेहतरीन अभी से ही देखने में लग रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको चार इंची के नीचा में या पाँच इंची का टुकड़ा देना है, जो कि उसमें नल का पॉइंट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हम ब्रास एल्बो का यूज किए हैं, जो कि ब्रास एल्बो यहाँ पे हम लगाए हैं सी पी वी सी सोल्यूशन लगा के। उसके बाद ये डाइवर्टर देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है और कितना खूबसूरत लग रहा है। यहाँ पे दोस्तों हम सारे फिटिंग को एक एक करके इस बाहर में ही पहले ही कर लिए हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए और अच्छे से आप लोग देख सके। दोस्तों उसके बाद सारे फिटिंग को एक एक करके इसमें लगा लेना है। लगाने के बाद आप लोग पहले बाथरूम में इस फिटिंग के नापी ले लीजिए। नाप करके आप लोग यहाँ पे लिख के रख सकते हैं। लिखने के बाद सभी टुकड़ा को कटिंग करने के बाद यहाँ पे एक एक करके पहले बाहर में लगा लीजिए। बाहर में लगाने से आप लोगों को अच्छे से काम जल्दी हो पाएगा और काम ज़्यादा निकलेगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देखिए कि कितना बेहतरीन तरीका से हमने इस डाइवर्टर को लगा दिया है, जो कि कितना सुंदर और कितना अच्छा लग रहा है। दोस्तों यहाँ पे अब हम बाथरूम की ओर आपको लेके चलते हैं और इसके बाद हम बाथरूम में आपको दिखा रहे हैं। देखिए आह कितना खूबसूरत और कितना बेहतरीन है। यहाँ पे दीवार वाल दोस्तों नया है। इस वाल में हम कटिंग पहले ही ग्रुप कटिंग कर लिए थे। ग्रुप कटिंग करने के बाद इस डाइवर्टर को हम फिटिंग कर दिए, जो कि काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी सुंदर है। दोस्तों उसके बाद यहाँ पे आप लोग देखिए कि हम दिखा रहे हैं, देखिए यहाँ पे नल, उसके बाद यहाँ पे डाइवर्टर, यहाँ पे झरना का पॉइंट, सभी पॉइंट को आप लोग अच्छे से देख लीजिए। और ये सावर हो गया, जो कि अच्छा लग रहा है और बेहतरीन लग रहा है। उसके बाद बचा हुआ पॉइंट जो है, बचा हुआ इसका भाग जो है, एक एक करके जो जो आपको टुकड़ा यहाँ पे कटिंग करना है, जो जो पॉइंट लगेगा यहाँ पे नाप के आपको कटिंग कर लेना है। कट, कटिंग करने के बाद इस बाथरूम को अच्छे से फिटिंग कर लेना है। साइडल यहाँ पे हर जगह पे साइडल आपको मारना है ढंग से। साइडल मारने के बाद यहाँ पे देखिए कितना सुंदर और कितना बेहतरीन लग रहा है। सारे पाइप को हम एक एक करके फिटिंग कर दी हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी खूबसूरत है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग दिखा, आप लोगों को दिखाते हैं दोस्तों कि यहाँ पे देखिए सिंगल लीवर का सारे अपर पार्ट जो था नॉब, उसका हम कस दिए हैं और उसके बाद नल भी एक हम लगा दिए हैं, जो कि यहाँ पे पीवीसी नल है। और इसका पानी खोल के आपको हम दिखाते हैं कि कितना बेहतरीन इसमें पानी आता है और कितना अच्छे से इसमें काम करता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए, पहले ध्यान से आप लोग देख लीजिए कितना सुंदर और कितना अच्छा लग रहा है ये डाइवर्टर, जो कि काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी खूबसूरत ये डाइवर्टर लग रहा है। यहाँ पे एक तरफ ठंडा पॉइंट, एक तरफ गर्म पॉइंट, एक तरफ शावर पॉइंट, एक तरफ नल, चारों एक ही नल से आपको ठंडा पानी और गर्म पानी मिलेगा, यानी हॉट वाटर कूल वाटर आपको एक ही नल से मिलेगा।
यहाँ पे आप लोग देखिए कितना सुंदर और कितना बेहतरीन। उसके बाद यहाँ पे नल को हम खोलें, डाइवर्टर को उठाएँ, घुमाएं, यहाँ पे देखिए नल का प्रेशर। दोस्तों नल का प्रेशर ठीक है क्योंकि एक ही तल्ला पर इससे ऊपर वाले फ्लोर पे टंकी रखा हुआ है और नल का भी प्रेशर बेहतरीन है। अब आपको फिनिशिंग की ओर ले चलते हैं। फिनिशिंग वाले वीडियो में आप लोग देखिए यहाँ पे कि जब बाथरूम फिनिशिंग हो जाता है उसके बाद कितना सुंदर लगता है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे खोलें, ये देखिए तगड़ा वाला प्रेशर और उसके बाद यहाँ पे देखिए पानी कितना सुंदर और साफ पानी, स्वच्छ पानी। उसके बाद यहाँ पे प्लेट लगा हुआ है, नॉब लगा हुआ है, हाई प्रेशर पानी का। आप लोग देखिए कितना सुंदर दोस्तों कंचन पानी है और सुंदर पानी है। उसके बाद आपको सावर की ओर ले चलते हैं। सावर देखिए, ये सावर, सावर में दोस्तों यहाँ पे कुछ इसका जो छेदा है जाम है, इसलिए थोड़ा सा छितरा के पानी आ रहा है और कम आ रहा है, लेकिन फिर भी बेहतरीन है। प्रेशर यहाँ पे स्नान अच्छे से किया जा सकता है। हम सोचे दोस्तों कि आपको फिनिशिंग का भी वीडियो दिखा देते हैं, बना लेते हैं। और फिनिशिंग का वीडियो काफ़ी सुंदर है और काफ़ी बेहतरीन है, जो कि आप लोग इसका प्लान कर सकते हो, अपने डाइवर्टर का प्लान अपने बाथरूम में लगवा सकते हो, जो कि काफ़ी बेहतरीन ये फिटिंग आप लोगों के लिए है और ये बेहतरीन वीडियो था। तो वीडियो अच्छा लगे तो शेयर लाइक कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।